हेलो गाइज, आपका स्वागत है The smartpreneur में। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख ही रहे हैं कि आप Smartpreneur के चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, अगर नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर देना ताकि आपको आने वाली वीडियो मिलती रहे और स्ट्रेटजी भी मिलती रहे। सिर्फ अभी हम KVS exam को ही टारगेट कर रहे हैं, तो आज मैं बताऊंगा पांच स्ट्रेटजी, ठीक है, पांच स्ट्रेटजी, पांच पॉइंट जिस पे आपको टारगेट करना है। सबसे पहले हम बात करेंगे सिलेबस की, ठीक है। सिलेबस के बाद फिर हम बात करेंगे कि कैसे हम अपने गवर्नमेंट्स रूल को याद रखें, ठीक है, कैसे रूल्स को याद रखें। और उसके बाद हम बात करेंगे कि, अ, कितना सिलेबस कवर कर चुके हैं हम, ठीक है, और कितने हम चीज़ें और कवर करनी है या फिर कैसे हम तैयारी करें। और लास्ट में मैं दो बोनस पॉइंट या तीन बोनस पॉइंट बताऊंगा, तो वीडियो के एंड तक बने रहना ताकि आपको वो बोनस पॉइंट भी मिल जाए, ठीक। और उससे पहले स्ट्रेटजी की, उससे पहले सिलेबस, उससे पहले उसके बाद में स्ट्रेटजी की बात करते हैं। तो आइए बने रहते हैं वीडियो में। तो सबसे पहले मैं सिलेबस की बात करता हूँ, ठीक है। ये है सिलेबस, ठीक है, ये है सिलेबस केवी का, जो केवी ने प्रोवाइड किया हमें, ठीक है। इस सिलेबस में पाँच पंद्रह नंबर का ये सेक्शन बताया गया है, ठीक है, पंद्रह नंबर का ये कोई सेक्शन बताया गया है, और पंद्रह नंबर का ये, दस नंबर का ये, बीस नंबर का ये, दस नंबर का ये और दस नंबर का ये, ठीक है। कुल मिला के एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात टॉपिक हैं जिसमें नाइन्टी मार्क्स का कवर है, ठीक। लेकिन क्या इन सात टॉपिक के अलावा कोई और टॉपिक पढ़ना चाहिए हमें? क्या ये सफिशेंट है? ठीक है, तो वैसे तो अगर केवी के सिलेबस के अकॉर्डिंग जाए तो ये सिलेबस हमारे लिए काफ़ी है, इसी सिलेबस को हमें कवर करना है टोटल, ठीक है। लेकिन अगर एग्ज़ाम में इससे बाहर आ जाए तो क्या करेंगे? अगर आपने मॉक टेस्ट या फिर आपने एग्ज़ाम प्रीवियस एग्ज़ाम को देखे है, प्रीवियस एग्ज़ाम के सिलेबस को देखा है, कितना एरिया कवर कर रहा है, तो, तो क्या करेंगे, ठीक है। तो इसी चीज़ के लिए हम मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आप क्या-क्या कवर कर सकते हैं। पहले आप तो इन सबको तो करना ही करना है, इनको कंप्लीट तो करना ही करना है साथ में, ठीक है। अगर आपके पास टाइम मिलता है तो मैं जो, जो टॉपिक मैं बताऊँगा वो टॉपिक भी कवर करना है, इन सबको कवर करना है साथ में, और जो टॉपिक मैं बताऊँगा उस टॉपिक को भी कवर करना है। तो देख लेते हैं कि कौन से टॉपिक है इनके अलावा, ये तो कवर करना ही है, इनके अलावा कौन से टॉपिक है, ठीक है।
अब ये जो मेरा ऑब्जर्वेशन है, मेरा जो सिलेबस मैंने जो इसके लिए काफ़ी मतलब मेहनत करी है देख के कि कौन से सिलेबस में ज़्यादा पोर्शन का पूछा जा रहा है, किससे कम पूछा जा रहा है, ठीक है। तो ये देखिए बाकी सब वही है, सिलेबस वही है, बट इसके साथ में ऑब्जर्वेशन और ज़्यादा जुड़ गई है। अब जैसे कि आपने मैं कंपैरिजन करके बता दूं तो सिलेबस उसमें भी यही है, C C S, C C A rule और C C S conduct rules nineteen sixty four, ठीक है, एफ आर यानी कि फंडामेंटल रूल, और उसके बाद लीव रूल्स सब वही हैं, G P F general provident fund, ठीक है, साथ में पेंशन रूल, पेंशन रूल जो पहले वाला था वो उसको अपडेट अमेंड करके 2021, इसमें से क्वेश्चन आएंगे, ज़्यादा अंतर नहीं है, 1972 और इसमें सेम सेम है, कुछ चीज़ें अपडेट कर दी गई हैं, बाकी सेम है, ठीक। और उसके बाद लीव L T C, L T C उसमें नहीं दे रखा, ये मैंने काफ़ी उसमें ऑब्जर्वेशन के बाद मॉक टेस्ट से ऐड किया है। उसके बाद आपका जो दूसरा है, ठीक है, ये एल टी सी उसमें नहीं है, साथ अलग से इसको तैयारी करना पड़ेगा आपको, इसमें से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। उसका सी एच एस जो सी सी जी एच एस स्कीम है वो तो दे रखा है, मेडिकल अटेंडेंस, मेडिकल और ए एम ए इसका दे रखा है, लेकिन उसके साथ में बहुत सारे रूल अलग से जुड़े हुए हैं, जैसे कि एडवांस से रिलेटेड कि मेडिकल के केस में एडवांस कैसे मिलेगा, कितना एडवांस मिलेगा और उसको रिकवरी कैसे करनी है, उसके रिलेटेड क्वेश्चन इसमें से पढ़ने हैं। दूसरा सी जी एच एस रूल तो मैंने बताई दी आपको, उसमें अटेंडेंस, उसमें आया के चार्जेस, नर्स के चार्जेस, इंजेक्शन चार्जेस, बहुत सारी चीज़ें एड ऑन हुई हैं, ठीक। तो आपको ये क्वेश्चंस और आंसर्स इसमें से निकाल निकाल के पढ़ना है, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो एक एक बार ज़रूर पढ़ लेना, ठीक है। ये सिलेबस इसमें से है। दूसरी चीज़, और हमारे सिलेबस में जो इसके सिलेबस में KVS के सिलेबस में जीडीएस सेक्शन का नहीं दे रखा है, जीडीएस जो पोस्ट ऑफिस वाला सेक्शन है, डाक सेवा वाला, उसका नहीं दे रखा है, लेकिन कुछ क्वेश्चन मॉक टेस्ट वगैरह में या फिर प्रीवियस ईयर में एक आध क्वेश्चन आए हुए हैं, सिलेबस में नहीं है लेकिन आ भी सकते हैं, नहीं भी आ सकते हैं। अगर आपका आपको लगता है कि आपका टाइम है तो इसको इसके लिए इसको भी पढ़ सकते हैं, एक बार गो थ्रू कर सकते हैं। एनपीएस तो हमें पढ़ना ही पढ़ना है क्योंकि पीपीएफ का ही पार्ट है, जीपीएफ का ही पार्ट है, तो एनपीएस में जो नए रूल्स ऐड हुए हैं उसको हमें पढ़ना है, ठीक है। पॉलिटी के कुछ क्वेश्चंस हैं, अगर आपके पास टाइम मिले तो पढ़ना। पॉलिटी से रिलेटेड जैसे केस, कुछ केस स्टडी है, ठीक है, यूनियन बैंक वर्सेस करियप्पा जो उन्होंने केस किया था उसके ऊपर, उससे रिलेटेड स्टडी है, कौन जीता कौन हारा, ऐसे बहुत सारे केसेस हैं, तो उससे रिलेटेड आप स्टडी करना चाहते हो कर सकते हैं। इतना ज़्यादा वैसे डीप में आएगा नहीं, मैंने थोड़ा सा एनालिसिस किया है इसके बारे में, बट जो सिलेबस उन्होंने दिया है उसको ज़्यादा फोकस करना है, बाकी के जो एक्स्ट्रा आपको पढ़ना है अगर आपको टाइम मिले तो ही पढ़ना है इसमें से।
ठीक है। फिर आता है गवर्नमेंट क्वार्टर्स वगैरह, अगर फिर भी टाइम मिले तो गवर्नमेंट क्वार्टर्स अकोमोडेशंस, इसकी लाइसेंस फीस कितनी है, कब से ये लागू होता है, इसकी रिकवरी ऑफ रेट कितना है। फिर उसमें से जो एडवांस मैंने ऊपर बताया था सी जी एच एच एस में जो एडवांस दिया जाता है against of medical medical facilities के, उसके बारे में पढ़ना है। वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी लेकिन बने रहना, बहुत काम की वीडियो आपकी, ठीक। फिर आपका जनरल फाइनेंशियल रूल्स भी आ रहे हैं, कुछ क्वेश्चन इसमें से भी आ रहे हैं। तो ये कुल मिला के मेरा ऑब्जर्वेशन है, सिलेबस वही है लेकिन कुछ चीज़ें इसमें ऐड ऑन की गई हैं, ठीक है। कुछ चीज़ें इसमें से ऐड ऑन की गई हैं जो आप अगर टाइम लगे तो आप इसमें से ज़रूर पढ़ना, ठीक। अब ये तो बात रही हमारे सिलेबस की, ठीक। कितना आप सिलेबस कवर करना है, कितना उसमें से पढ़ना है, कितना एक्स्ट्रा से पढ़ना है, ये सारा इसमें मैंने बता दिया, तो बहुत इंपॉर्टेंट थी। अब अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे, क्योंकि कल मैं लाइव मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस कराने वाला हूँ, ठीक। तो अब हमारा जो पॉइंट नंबर टू है वो है सिलेबस, उसके जो रूल्स वगैरह याद कैसे करें। तो मैं सबसे पहले फोकस करूँगा, बोनस टिप्स बाद में बाद में देंगे, पहले इसमें फोकस करते हैं, ठीक है। चलो फिर बोनस में से पहले एक पहले बोनस में ही दे लेते हैं आपको, आपको भी थोड़ा सा सही लगेगा। अब इसमें से जो मैं एक नोट्स वगैरह बनाए हैं इसमें, ठीक है, कि कौन कौन सा, क्योंकि सिलेबस बहुत बड़ा है, पीडीएफ अगर खोलने बैठे तो बहुत बड़ी पीडीएफ खुल जाती है, तो उसमें से क्या क्या पढ़े। तो ये पीडीएफ जो मैंने आपके लिए खोली है, सिविल सर्विस रूल क्लासिफिकेशन और ये सीसीए रूल जिसे बोलते हैं, C C C S C C A rule nineteen sixty five, ठीक। ये सारे इतने सारे हर चीज़ तो आपको याद नहीं रहेगी, ठीक, इसके रूल्स आपको याद नहीं रहेंगे, आपको ये बना के आप वैसे इसका तो रूल है आपको याद करने में ईजी रहेगा, क्योंकि पार्ट वन पार्ट टू थ्री करके दे रखा है, आप डिवाइड कर सकते हैं पार्ट वन पार्ट टू थ्री, ये बाय डिफ़ॉल्ट है इसमें, ठीक है। शायद मेरी कॉल आ रही है, कोई नहीं, ठीक। तो अब ये सारे इसमें ऐड हो सकते हैं, ठीक है, और आप इसके थ्रू आप पढ़ भी सकते हैं। ये पार्ट के थ्रू दे रखे हैं इन्होंने, क्लासिफिकेशन कर रखा है, जनरल में कौन कौन से आते हैं, क्लासिफिकेशन में कौन कौन से रूल आते हैं, और उसमें कौन कौन से अपॉइंटमेंट अथॉरिटी में कौन कौन से आते हैं, सारा कुछ, ठीक है। और सस्पेंशन में क्या कौन कौन से आते हैं, पेनल्टीज एंड डिसिप्लिनरी अथॉरिटीज़ में कौन कौन से आते हैं, ये सारा कुछ इसमें दे रखा है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग आप पढ़ सकते हैं, लेकिन इसके अंदर भी नोट्स की ज़रूरत पड़ती है हमें, ठीक है। तो मैंने मेन मेन पॉइंट इसमें हाईलाइट कर रखे हैं। ये पीडीएफ मैं आपको, आप टेलीग्राम जब ज्वाइन करेंगे तो मैं उसमें शेयर कर दूंगा, और जिसने ज्वाइन कर रखा है उनको ऑलरेडी मिल जाएगी ये पीडीएफ, जिसने नहीं किया वो ज्वाइन कर लेना। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली वीडियो भी मिले। तो जैसे ये इतने बड़े रूल्स, इतने बड़े ज़्यादा पीडीएफ, इतना ज़्यादा लेंदी है, बुक में भी पढ़ेंगे तो भी बहुत ज़्यादा आएगा और इसमें पढ़ेंगे तो, तो आपको मेन मेन पॉइंट मैंने हाईलाइट कर रखे हैं, ठीक है। जैसे in exercise of power conferred by proviso of article 390, article पढ़ लेना आपको, clause article of 148 of the constitution, ये दे रखा है इसमें, ठीक है। आपको ये याद रखना कि कौन से आर्टिकल के थ्रू ये, कौन से आर्टिकल में ये बात की गई है, सिंपल्स। दूसरा कि ये कब ये लागू हुआ था, फर्स्ट दिसंबर 1965, क्वेश्चन में डायरेक्ट आ जाता है सीधे सीधे, ठीक है। फिर पूछा अपॉइंटिंग अथॉरिटी, तो अपॉइंटिंग अथॉरिटी के बारे में बात हुई है, रूल आपको याद नहीं कर पाओगे तो ये जरूर पढ़ लेना कि अपॉइंटिंग अथॉरिटी कौन कौन सी है, ठीक है। जहाँ पर मैंने ये हाईलाइट किया है ये सारा आपको उसके नीचे वाला पोर्शन पढ़ लेना है। देखो सारा कुछ हाईलाइट कर रखा है मैंने, ये आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी, जो जो मेन मेन पॉइंट अगर यही भी पढ़ लेंगे तो अभी काम हो जाएगा, ठीक है। हेड ऑफ द डिपार्टमेंट कौन होते हैं, हेड ऑफ द ऑफिस कौन होते हैं, शेड्यूल क्या होता है, सेक्रेटरी क्या होता है, ठीक है, पूरा ये हाईलाइट कर रखा है। और दूसरी चीज़ एक और बता दूं कि जो क्लासी क्लासिफिकेशन ऑफ पोस्ट है, यहाँ पर group A B C D चार दे रखे हैं, लेकिन जो सेवन्थ सी पी सी यानी कि सेवन्थ सेंट्रल पे कमीशन जो बना हुआ है, लागू हुआ है, उसके बाद ये तीन ही पोस्ट रह गई हैं, डी हटा दिया गया है। सेंट्रल सिविल सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विस में तीन रह गए, ए बी सी रह गए हैं, ठीक है। ये पुराना है तो इसमें चेंज नहीं हुआ है। तो ये सब तो ऐसे ये पीडीएफ मैं टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा, सस्पेंशन के ऊपर ये इतना इंपॉर्टेंट है सारा, ठीक है। ये पीडीएफ मैं टेलीग्राम में शेयर करूँगा, तो Telegram Channel का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, उसको ज्वाइन कर लेना ताकि आपको और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस भी मिलती रहें और अपडेट भी मिलते रहें, पीडीएफ भी मिलती रहें, ठीक है। ये तो रही इस पीडीएफ की बात जिसमें मैंने इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स कर रखे हैं मार्क, आपको ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस यही पढ़ना है आपको जो जो मैंने इसमें हाईलाइट किया है एंड टाइम पे, ठीक है। काफ़ी कुछ इससे आपको मैच कर जाएगा क्वेश्चन में। तो ये तो हो गया इसकी बात। अब आ जाते हैं स्ट्रैटेजी पे, याद कैसे करें। एक तो रूल मैंने बता दिया कि ऊपर को जो इसमें बाय डिफ़ॉल्ट बना हुआ है, ठीक है, एक तो बाय डिफ़ॉल्ट इसमें बनी हुई है कि कौन कौन सा आपको याद करना है, पार्ट वन पार्ट टू थ्री करके। दूसरी चीज़ जो मेरे हैंडमेड खुद की मेहनत से बनाई हुई है वो भी स्ट्रैटेजी मैं बताता हूँ आपको कैसे याद करना है। ये तो C C S C C A rule हो गया। दूसरा अब आया कंडक्ट रूल, बहुत इंपॉर्टेंट था पहला वाला, पहला चैप्टर ही है और पहला अब दूसरा चैप्टर है इसमें, इसकी भी मैंने खुद ही ये बनाया हुआ है, ठीक है। इसमें कितने रूल होते हैं, 25 रूल होते हैं सी सी एस कंडक्ट रूल में, ठीक है। 25 रूल होते हैं, 25 के 25 तो हमें याद होंगे नहीं, और उस 25 में से कौन सा नंबर किसका है वो भी याद नहीं होगा। तो अब उसका उसका मेथड क्या करना है हमें, कैसे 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 करें कि हमें वो याद रहे, ठीक, कैसे तैयारी करें कि हमें वो याद रहे, हम भूले ना, ठीक है।
तो उसके लिए हमें करना क्या होगा, सिंपल सी बात है, कोई ना कोई तो स्ट्रेटजी लगानी पड़ेगी। तो ये स्ट्रेटजी है एक से लेके, ठीक है, एक से लेके थ्री सी तक, वन से लेके थ्री सी तक हमें कैसे कंडक्ट रूल याद रखने हैं। नाइनटीन सिक्सटी फोर में ये लागू हुआ था, तो उसको याद कैसे करना है, ठीक है। अब एक दो तीन चार करके तो याद करेंगे, कितने बहुत सारे रूल है, फंडामेंटल रूल भी याद करने, लीव रूल भी याद करने, ये रूल वो रूल, बहुत सारे रूल। तो पहले तो जो फंडामेंटल रूल वो आपको मेन मेन कुछ कुछ याद करने हैं, सारे नहीं आते हैं, ठीक। और C C C C S rule में से भी सारे नहीं आते हैं, लेकिन कंडक्ट रूल में से पॉइंट टू पॉइंट आ जाते हैं, डायरेक्ट डायरेक्ट आ जाते हैं। तो इसका आपको याद कर लेना है, जो मैं पीडीएफ बता रहा हूँ, जो मैं ये ये जो चीज़ें आपको भी शेयर कर दूँगा मैं टेलीग्राम में, तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, उससे पहले चैनल सब्सक्राइब करना, ठीक है। तो अब पहली बात है ये है, मैंने बताया यहाँ फॉलो वन टू थ्री सी तक हमें याद कैसे करें। Follow S D G P O S, S D G P S अगर आपको माइंड में क्लिक करता है, एग्जाम में आता है S D G P S एक से लेकर तीन सी तक, एस से क्या है, ठीक है, एस से क्या है स्टार्ट, एस से क्या है स्टार्ट इंटाइटलमेंट, डी से क्या है डेफिनेशन, ठीक है, जी से क्या है जर्नल, और पी से क्या है प्रॉम्प्ट एंड कॉर्टेसी, अगर आपने याद होगा तो। ओ से क्या है observance, observance of government policies, S से क्या है सेक्सुअल हरासमेंट, ठीक है। एक से लेके हमें थ्री सी तक याद हो गया, ऐसे याद करना है आपको। बस फर्स्ट में जो आपको याद करना है S D G P U S, ठीक है, ये याद हो गया आपको। और आपको बस यही याद करना है S D G P U S, S D G P S first to three C, और ये भूल जाना है आगे क्या है, बाकी अंदर का तो आपको पता ही रहेगा। फिर पेपर में आपको जब क्वेश्चन में आएगा तो आप ऐसे याद करेंगे S D G P S पहला दूसरा तीसरा। इतना तो टाइम है हमारे पास कि ऐसा तो है नहीं कि दो सेकंड का टाइम है, पूरा ढाई घंटा है, ढाई घंटे में से हम डेढ़ घंटा इसी को दे सकते हैं, पूरा एक घंटे के अंदर वो वाला पार्ट हो सकता है, तो आराम से टाइम मिलेगा सोचने का भी समझने का भी, ठीक। ये तो रह गया एक से लेकर तीन सी तक। अब आई नेक्स्ट, ठीक है, ये एक से लेकर थ्री सी तक, फिर आया थ्री सी के बाद आता है four, four to nine. Four to nine में भी मैंने एक बनाया हुआ है, never give for, never give favour and never join any organisation against government, मतलब किसी को फेवर नहीं करना है, ठीक है। और दूसरी चीज़, अपने जिस जॉब जिसमें जॉब करते हैं उसके अगेंस्ट जाना भी नहीं है। सिंपल सी बात है, पानी में रह के मगर से बैर क्यों करना है, मतलब जहाँ जॉब करते हो उसके बारे में बुराई क्यों करना है। तो गवर्नमेंट ने उसके लिए रूल भी बना रखे है, अगर जो भी करेगा उसके अगेंस्ट कार्रवाई होगी और डिसिप्लिनरी एक्शन होगा, ठीक है। तो इसके लिए क्या है R A R P A S P C.
ठीक है, R P A P A S P C, R A P S P C, बस आपको इतना याद रखना है। पहले में क्या था, पहले में था आपका S D G P O S, ठीक है, इतना याद रखना है। पहले बात तो अगर इसने आपने इतना पढ़ लिया आपको वैसे याद हो जाएगा। फिर R A R P S P C, ठीक है, ये नहीं याद करना, आपको याद करना never give for, never give favour and never join any organisation against government. तो इसी में सारा कुछ सार है इसका, ठीक है। तो नेवर गिव फेवर मतलब किसी को भी, रूल नंबर चौथे में क्या है, रूल नंबर चौथे में किसी को अपने रिलेटिव को जॉब के लिए मतलब रिकमेंड नहीं करना है, ये चौथा रूल नंबर चौथा है, ठीक है। अब पी से क्या है, पी से क्या है, पॉलिटिक्स, ठीक है। आर से क्या हो गया आपका, जो आर है वो रिलेटिव, आर है मतलब रिलेटिव, रिलेटिव को आपको फेवर नहीं करना है जॉब में। पी से क्या है, politics, never take part in politics, politics को ज्वाइन नहीं करना है, ठीक है। अगर पॉलिटिक्स में पड़ गए तो आपको जॉब जाएगी, आपने कुछ किसी पार्टी के फेवर में बोल दिया जो सरकार में है तो आपकी जॉब जाएगी जाएगी। दूसरी है कोई एसोसिएशन नहीं ज्वाइन करना है, ठीक है, जैसे बजरंग दल टाइप का, इस टाइप का कोई एसोसिएशन ज्वाइन नहीं करना है, या कोई सेना इस टाइप की, अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिस में जॉब करते हैं तो, या फिर किसी भी जॉब में जॉब करते हैं तो, ठीक। फिर आया ये तो एसोसिएशन हो गया। फिर ऐसे क्या गया, स्ट्राइक एंड डिमॉन्स्ट्रेशन। आपको पता है अगर आप स्ट्राइक में पार्टिसिपेट करते हो तो आपकी सैलरी कटती है। हम बैंक में हैं तो हमारी बैंकिंग, बैंक में अगर हम स्ट्राइक में जाते हैं तो हमारी सैलरी कटती है। तो ये मतलब गवर्नमेंट के अगेंस्ट है। अगर आप गवर्नमेंट थोड़ा अलाउ कर रही है स्ट्राइक के लिए तो सैलरी काटेगी। तो पहले आर से क्या है रिलेटिव, दूसरे पी से क्या है पॉलिटिक्स, ए से क्या है एसोसिएशन, एस से क्या है स्ट्राइक एंड डिमॉन्स्ट्रेशन, पी से क्या है नेक्स्ट प्रेस एंड मीडिया। तो ये रूल याद रखना। आर रिलेटिव चौथा रूल नंबर है, टेकिंग पार्ट इन पॉलिटिक्स पांचवा रूल नंबर है, और ज्वाइन एनी एसोसिएशन और अदर अथॉरिटी छः नंबर है, स्ट्राइक एंड डेमोन्स्ट्रेशन सात नंबर है, पी से press and media, press press and media के चक्कर में नहीं पड़ना है, आठवां। फिर सातवें का जो सातवां नंबर नौवां नंबर है C criticism, criticism of government. जिस थाली में खा रहे हो उस थाली में छेद नहीं करना है, सिंपल सी बात ये कहने का गवर्नमेंट का। जिसमें जो आपको रोजी रोटी दे रही है उसकी बुराई नहीं करना है, उसके बारे में क्रिटिसिज्म नहीं करना है। ये सारा रूल सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसीलिए बनाया है, तो आपको याद हो जाना चाहिए ये सब चीज़, ठीक है। ये स्ट्रेटजी मैंने इस तरह से बनाई है। अब नेक्स्ट देखते हैं, वन टू थ्री सी हो गया, फोर टू नाइन हो गया। अब देखते हैं nine ten to thirteen A, ten to thirteen A.
इसमें क्या है, इसकी एक एक लाइन याद रखना बस, don't share avid information to subscribe gift and dowry, ठीक है। ये बहुत ईजी है और इससे बहुत क्वेश्चन आते हैं। गिफ्ट से अलग क्वेश्चन आ जाते हैं, कितने हज़ार का गिफ्ट नहीं लेना है, कितने हज़ार का गिफ्ट बी क्लास को अलाउड है, बी और सी, और कितने इसको अलाउ है, ठीक है। और कितने हज़ार का वो गिफ्ट आप दे सक ले सकते हैं फॉरेन उससे डेलीगेशन से, और ले सकते हैं या नहीं ले सकते, डाउरी अलाउ है या नहीं है, इसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं और सब्सक्रिप्शन पे आते हैं, ठीक है। तो क्या don't share evidence, don't share avid information to subscribe gift and dowry. तो दसवां रूल क्या है, एविडेंस, एविडेंस बिफोर कमेटी, ठीक है, मतलब एविड इंफॉर्मेशन, आपको एविडेंस बिफोर कमेटी, कमेटी के सामने एविडेंस प्रेजेंट करने हैं, रूल नंबर दस, ठीक, अगर आपको कोई केस हो गया तो। फिर एविड इंफॉर्मेशन, ठीक, information communication of official information, आपको ये सब किस किसके बारे में बताता है, रूल नंबर ग्यारह ऑफिशियल कम्युनिकेशन के बारे में बताता है, ठीक है। फिर रूल नंबर बारह आता है, रूल नंबर बारह आता है सब्सक्रिप्शन, ठीक, आपने कोई सर्विस ले रखी है उसका सब्सक्रिप्शन, और वो किस बारे में बात कर रहा है, सब्सक्रिप्शन। रूल नंबर क्या है, बारह, रूल नंबर बारह ही बात करता है इसके बारे में। फिर आ जाता है most important gift, rule number तेरह, रूल नंबर तेरह ग्यारह बारह आप डायरेक्ट आइडेंटिफाई कर लेंगे, ठीक है। बारह नंबर सब्सक्रिप्शन है और ग्यारह नंबर आपका कॉमन ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है और एविडेंस बिफोर कमेटी दस नंबर है। ये आपको ऐसे याद हो जाएगा। डोंट शेयर एविड इन्फॉर्मेशन दस ग्यारह, ठीक है, यहाँ से ये हो गया दस, ये हो गया दस ग्यारह बारह तेरह और थर्टीन का ए, ठीक है। तो ये हमें ऐसे याद हो जाएंगे, avid information to subscribe gift and dowry, ठीक, तेरह ए में डाउरी है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट रूल हैं, ऐसे याद कर ऐसे याद करेंगे तो आपको याद हो जाएंगे, वैसे याद नहीं होंगे, नंबर वाइज याद करते रहेंगे तो ये कभी याद नहीं होंगे, ठीक है। तो ये रहे thirteen to ten to thirteen A, ठीक है, ये हो गया इसका रूल। अब अगले की बात कर लेते हैं चौदह, चौदह से लेके अठारह ए, चौदह से लेके अठारह ए, ये थोड़े से डिफ़िकल्ट हैं, लेकिन अगर आपको एक दो बार मैं जो पिक्स आपको इमेज प्रोवाइड करा दूंगा टेलीग्राम में, उससे भी आप याद कर लेंगे या वीडियो को दोबारा दोबारा देखेंगे तो भी याद हो जाएगा। मैं आपको आपको बता देता हूँ।
मैं बोल रहा हूँ इसके साथ भी पढ़ेंगे तब भी आपको याद हो जाएगा। पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशन फॉर ट्रेड, ठीक है, public demonstration for trade of vacant accommodation, मतलब public demonstration for trade of vacant accommodation and, and borrowing the insolvent movable और इमूवेबल और acquisition the property outside the India. ठीक, एक सिंपल एक लाइन याद रखनी है, अगर आप मेहनत करते हैं तो ये लाइन तो बहुत छोटी है। Public demonstration for trade, public demonstration, public demonstration for trade of, trade of vacant accommodation, vacant accommodation and borrowing the insolvent movable और acquisition the property outside India. ठीक है, तो अब मैं इसको रूल को क्लियर कर देता हूँ। रूल नंबर 14, ठीक है, पब्लिक डिमॉन्स्ट्रेशन, ये 14 नंबर रूल है। Public demonstration for the trade, trade और इन्वेस्टमेंट, ट्रेड और इन्वेस्टमेंट रूल नंबर 15, प्राइवेट ट्रेड। ठीक है, उसके बाद वैकेंट अकोमोडेशन, ये है आपका सब लेटिंग, सब लेटिंग वैकेंट अकोमोडेशन जो आपको सरकारी क्वार्टर मिलता है उसके बारे में, उसको, उसको सेटलिंग करना, उसके बिल वगैरह सेटल करना और उसके बाद खाली कर देना आपकी, अगर आप ट्रांसफ़र होते हैं तो। ठीक है, उसके बाद आता है बोरोइंग एंड लैंडिंग, जो गवर्नमेंट सर्वेंट डेपुटेशन पे जाते हैं, इंटर स्टेट जाते हैं या फिर अपने स्टेट में दूसरे डिपार्टमेंट में जाते हैं, तो उसकी बात किसमें कही है, रूल नंबर आपका पंद्रह ए में, पंद्रह ए में रूल नंबर पंद्रह ए में सबलेटिंग और सबलेटिंग वैकेंट अकोमोडेशन के बारे में, इन्वेस्टिंग एंड लैंडिंग और बोरोइंग, ठीक है, इसके ऊपर इसके इसमें बात की है रूल नंबर 16 में। और रूल नंबर 17 में आपका जो इंसॉल्वेंट मूवेबल, मूवेबल, मूवेबल और इमूवेबल, इस सब के बारे में बात करी गई है, यानी कि मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी के बारे में 18वें में। ठीक, इंसॉल्वी, इंसॉल्वेंसी एंड डेप्टनेस 17वें में बात की गई है। उसको याद करने का तरीका मैंने ऊपर बताया। फिर लास्ट में बात करी है acquisition and disposal of outside, outside of India, अठारह ए में बात की गई है। ठीक है, तो ये तो इन सब की बात थी, आपको बस ये लाइन याद रखना है। 14 से अठारह ए तक आपका थर्ड सेक्शन है। पहले सेक्शन है फर्स्ट थ्री सी, दूसरे में 4 से 9, ठीक है, ये आपका चौथा, चौथा सेक्शन है आपका। ठीक है, तीसरे में आपका था, एक सेकेंड, हाँ, तीसरे में आपका 10 से 13 था और चौथे में आपका 14 से अठारह ए, चौदह से अठारह ए, जिसमें कि आपको बस याद रखना है public demonstration for trade, trade trade of vacant, trade of vacant accommodation and borrowing the insolvent movable और रिक्विजिशन द प्रॉपर्टी आउटसाइड इंडिया, बस ये याद रखना है, ठीक है। अब मूव करते हैं नेक्स्ट, उसमें ये हो गए चौदह से अठारह और उसके बाद आता है बारी उन्नीस, उन्नीस से बाईस, फिर तेईस, चौबीस, पच्चीस। यहाँ पर आपका ये रूल ख़त्म हो जाएगा, C C S C C A conduct rule आपका कंप्लीट हो जाएगा, आपको याद हो जाएगा अगर आपने ये इतनी तैयारी कर ली तो। उन्नीस से लेके बाईस, <clears throat> इसमें क्या है, ये पूरा टोटली प्रोबेशन रूल है, प्रोहिबिशन रूल, ठीक है। मतलब इसमें हर चीज़ को मना ही किया गया है, ठीक। सिर्फ रूल नंबर उन्नीस एक एक्सेप्शन है जो सबसे अलग है, जो आपको याद ऐसे हो जाएगा, मैं बता देता हूँ। इसमें जब आपके ऊपर कोई केस हो जाता है तो आपको खुद को बेकसूर यानी कि विंडिकेट करना है, आपके ऊपर कोई भी इल्ज़ाम लगा है आपको उससे बरी होने के लिए आपको कुछ ना कुछ चीज़ें प्रूव करनी है जिससे कि आप गिल्टी नहीं है, आपको साबित करना है कि आप गिल्टी नहीं हैं। तो वो रूल नंबर इक्कीस में ही बात की गई है। तो इसमें क्या है, विंडिकेशन ऑफ गवर्नमेंट सर्वेंट और विंडिकेशन ऑफ ऑफ एक्ट, ठीक है, फॉर गवर्नमेंट सर्वेंट, इस टाइप की जो बात ही कही है वो उन्नीस रूल नंबर उन्नीस में बात की गई है। उसके बाद जो बीस से लेकर इक्कीस बाईस ए तक जो बात की गई है वो सारी इसी की है। यहाँ पर ए है, ठीक है, यहाँ लिखना रह गया, ठीक। तो बीस में क्या गई, कैनवासिंग नॉन ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन, ठीक। आपको मतलब इन सब चक्करों में, बाहर के चक्करों में नहीं पड़ना है, कन्वासिंग नहीं करनी है, नॉन ऑफिशियल अगर ऑफिशियल है तो भी नॉन ऑफिशियल, इन सब पे गॉसिप में नहीं पड़ना है। रूल नंबर बीस में ये बात की गई है, प्रोहिबिशन है ये, ठीक है, प्रोबेशन मतलब प्रोहिबिशन है, रोक है इसकी। फिर रूल नंबर रूल नंबर इक्कीस में not allowed second marriage, dual marriage, अगर आपका जो स्पाउस है वो लिविंग है और वो आपके से आप मतलब कानूनी रूप से उससे तलाक नहीं हुआ है तो आप सेकंड मैरिज नहीं कर सकते हैं अनटिल और अनलेस अगर आपका लॉ, आपका जो पर्सनल लॉ जैसे in case of Muslim law वो आपको अलाउ करता है, ठीक है, तो वो एक्सेप्शन है, उसके अलावा किसी को अलाउ नहीं है जब तक कि आपका कानूनी तौर से कानूनी तौर से तलाक नहीं हो जाए, डाइवोर्स ना हो जाए, तब तक कि आपको सेकंड मैरिज अलाउ नहीं है आपका अगर लिविंग पार्टनर मतलब स्पाउस जिंदा है तो, ठीक है। ये इक्कीस रूल रूल नंबर इक्कीस में ये बोली गई है। और उसके बाद बाईस में है धूम्रपान निषेध, जो आपको हमेशा मूवी से पहले ऐड आता है, धूम्रपान निषेध। उसकी बाद यहाँ पर भी ऑफिस में भी आपको ड्रिंक ड्रिंक और स्मोक वगैरह नहीं करना है, काम करते हुए आपको करना है तो बाहर जाके करें, ये इसमें बोला गया है, ठीक है। तो ये चीज़ प्रोहिबिटेड है। रूल नंबर ट्वेंटी टू और twenty A, twenty two A, twenty two A बोलता है कि चाइल्ड लेबर नॉट अलाउड. और चाइल्ड लेबर डिफाइन कैसे होता है कि इसके कॉन्स्टिट्यूशन बताएगा कि चौदह साल से छोटा बच्चा।
वो चाइल्ड लेबर कहलाएगा। अगर चौदह से पंद्रह साल हो जाता है तो वो काम कर सकता है, लेकिन फैक्ट्री और कोयला वाली जैसी माइंस वगैरह में नहीं कर सकता है, बट नॉर्मल होटल वगैरह या फिर किसी ऑफिस वगैरह में पंद्रह साल से ऊपर वाला कर सकता है, बट इसके लिए भी रूल है, ठीक है। तो चौदह साल से नीचे वाला चाइल्ड लेबर कहलाता है। तो चौदह से लेके उन्नीस से लेके बाईस ए तक का जो रूल है वो प्रोहिबिशन वाला है। उन्नीस को छोड़ के उन्नीस खुद को गिल्टी नहीं हूँ मैं, उसको प्रूव करना, ये विंडिकेशन ऑफ एक्ट उन्नीस वाले में, ठीक है। बीस, इक्कीस, बाईस और बाईस ए सारे प्रोहिबिशन के हैं, आपको याद हो गए होंगे, ठीक है। उसके बाद आती बात तेईस, चौबीस, पच्चीस लास्ट है, ये तो ऐसी याद हो जाएंगे। इंटरप्रिटेशन, इंटरप्रिटेशन है, डेलीगेशन ऑफ पावर है और रिपील एंड सेविंग है, ठीक। आपको अगर आपका सब कुछ हो गया, डेलीगेशन ऑफ पावर वगैरह सारा रूल लागू, फिर उसका रिपील करना है या कुछ करना है, तो ये सब पच्चीस में है, चौबीस में डेलीगेशन ऑफ पावर है और तेईस में इंटरप्रिटेशन है, ठीक। तो ये रूल हो गया यहाँ पर ख़त्म। इसमें कोई डाउट हो तो मेरे को कमेंट करना, कमेंट में बताना, या, या किसी और चीज़ की स्टडी चाहिए तो उसकी भी कमेंट करना, मैं वीडियो में नेक्स्ट वीडियो भी बना दूंगा इसके रिगार्डिंग, ठीक है। अब आई बारी बोनस पॉइंट की। ये तो था हमारा कैसे याद करना हमें, ठीक है। सिलेबस भी बता दी मैंने कि कौन सा ऑब्जर्वेशन के हिसाब से कितना आप एरिया और आपको कवर करना है या फिर कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं। दूसरी चीज़ कैसे याद करना है, और वो मैंने पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा टेलीग्राम में, वो हो गए नोट्स। अब एक और बोनस पॉइंट, ठीक है, बोनस पर बोनस मिल रहे हैं आज आपको, ठीक है। अभी मैंने सिलेबस की बात कर दी यहाँ पर, उसके बाद ये रूल कैसे याद करना है वही बता दिया, और जो पीडीएफ की बात वही बता दी। अब लास्ट में कुछ ऐसे चीज़ें हैं, पॉइंट हैं जो मैं आपको शेयर करूँगा, और वो hit to hit question paper में आते ही आते हैं, आ कुछ ना कुछ बसेगा ही बसेगा उसमें से। ये भी मैं टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा आपको, बट मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूंगा आपको मैं। अगर आपने मॉक टेस्ट वगैरह दिए होंगे तो आपको पता ही हो कि हिट टू हिट ऐसे क्वेश्चन आते हैं इसमें, ठीक है। ये देखिए C C S C C A rule nineteen sixty five। अब इसमें क्या क्या बोला गया है, ठीक, मैं जूम कर देता हूँ। अब देखिए, ठीक, अब इसमें देखो क्वेश्चन, अगर आपने मॉक टेस्ट दिए होंगे तो आपको पता होगा, क्वेश्चन उठ के डायरेक्ट आ जाता है। Reviewing authority to confirm order of suspension by supervisory officer within कितने महीने के अंदर, क्वेश्चन ऐसा आ जाता है, ठीक है। उसमें दे रखा होगा एक तीस दिन, ठीक है, या फिर दे रखा होगा साठ साठ दिन या पैंतालीस दिन या पंद्रह दिन, आपको अगर आपको याद होगा तो ऐसे लगा देंगे, ठीक। ज़रूरी नहीं कि ये आए, लेकिन अगर आपके सामने रूल वगैरह ये सारा कुछ रहेगा तो आपको तुरंत हिट कर जाएगा। आपको इसमें भी आपको ट्रिक ढूंढनी पड़ेगी, ठीक है, मैं बता देता हूँ।
जैसे ये है, आप इतने सारे रूल है वो याद कैसे रखें, तो आपको कीवर्ड बनाने पड़ेंगे। यहाँ पर keyword notice of period of production of documents, आपको एक डॉक्यूमेंट्स का प्रोडक्शन का कुछ ना कुछ बनाना पड़ेगा, कीवर्ड किसी ना किसी को तो अच्छा वो करना पड़ेगा, ठीक है। Notice period production of document, production of document कितने दिन लगते हैं उसके, कितने दिन चाहिए हमें, उसके लिए दस दिन। प्रोडक्शन ऑफ डॉक्यूमेंट कौन से रूल है, कौन सा रूल है, कौन सा क्या है, वो सब भूल जाओ, सिर्फ प्रोडक्शन ऑफ डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, दस दिन। फिर suspension to be ratified by appointing authority if order by other than appointing authority within one month, ठीक। सस्पेंशन, सस्पेंशन की बात की तो एक महीने का, रिव्यूइंग की बात करिए तो एक महीने का, ये हमारे कीवर्ड है, आपको ऐसे याद रखना है। Reviewing authority confirm order suspension by supervisory officer within, reviewing authority को कंफर्म करना पड़ता है सुपरवाइजरी अथॉरिटी से, सुपरवाइजर ऑफिसर से, वो कितने दिन में किसी को सन, किसी का सस्पेंशन ऑर्डर कंफर्म करने के लिए वो अपने सुपरवाइजरी ऑफिसर से कंफर्म करते हैं कितने दिन में, एक महीने के अंदर होना चाहिए काम। Suspend to be ratified by appointing authority, अगर किसी को रेटिफाइड करना है, सस्पेंशन किसी का हो चुका है, ठीक है, तो वो if order by other than appointing authority, मतलब जो अपॉइंटिंग अथॉरिटी है जिसने उसको अपॉइंट किया है उसके अलावा किसी ने अगर उसको सस्पेंड किया है तो उसके लिए वो रेटिफाइड किया जाएगा, तो वो कितने दिन में, वो भी एक महीने में, तीस दिन, ठीक है। आपको ये याद रखना है। अगर जैसे कि आ, मतलब डायरेक्ट अपॉइंटिंग अथॉरिटी कर रही है तो उसमें कम टाइम लगेगा, और अगर अपॉइंटिंग अथॉरिटी से दूसरे अपॉइंटिंग अथॉरिटी के ऊपर जाती है बात तो उसमें टाइम थोड़ा ज़्यादा लग जाता है, तो उसके लिए तीस दिन, तीस दिन। अब जैसे डायरेक्ट हमें नोटिस पीरियड मिला है और हमें अपने डॉक्यूमेंट दिखाने हैं तो दस दिन। अगर हमें submit his written brief to I O within दस दिन, मतलब डायरेक्ट हमें डायरेक्ट कोई काम करना है तो कम टाइम लगता है, तो ये submit his written brief to, ठीक है, तो दस दिन। Charge officer may appear in person before, in person यानी किसी के सामने प्रेजेंट होना है, इन पर्सन डॉक्यूमेंट प्रेजेंट करने हैं, ठीक है, कोई रिक्वेस्ट या कोई चार्ज ऑफिसर सबमिट करना है, कम टाइम लग रहा है ना उसमें, दस दस दस, टेन वर्किंग डेज, ठीक है। Non government servant within ten days, ठीक है। तो मैं एक तारीखा बता दे रहा हूँ, एक आइडिया दे दे रहा हूँ। फिर written by written report by charge office charge officer on advice of UPSC, UPSC की एडवाइस से लेके जो बात हो रही है तो पंद्रह दिन, पाँच दिन एक्स्ट्रा लग गए, दस दिन से पंद्रह दिन एक्स्ट्रा लग गए, ठीक है। Charge officer to submit his defence, अगर उसको अपना डिफेंस करना है to DA on receipt IO report, ठीक है, तो उसके बाद ये पंद्रह दिन।
अपना डिफेंस करने के लिए उसको टाइम तो चाहिए होगा, थोड़ा सा लॉजिक लगा लेना। रिटर्न स्टेटमेंट देना है उसको, चार्जशीट दायर हुई है उसके ऊपर तो उसको भी टाइम लगेगा, उसको टाइम दिएगा प्रॉपर पंद्रह दिन, ठीक है। रिटर्न स्टेटमेंट अपने डिफेंस में सबमिट करना है, चार्ज हो गया एडवाइस ऑफ यूपीएससी, ठीक है, रिटर्न रिपोर्ट देना है, यूपीएससी के थ्रू चार्ज हुआ, एडवाइस लेगा, थोड़ा बहुत टाइम तो लगेगा ऑफिशियल, तो उसमें पंद्रह दिन। और डायरेक्ट हमें खुद सबमिट करना है, डायरेक्ट हमें सबमिट करना है, डायरेक्ट प्रेजेंट होना है, डायरेक्ट डायरेक्ट डॉक्यूमेंट प्रोडक्ट कर, प्रोडक्ट करना मतलब दिखाने हैं डॉक्यूमेंट, तो दस दिन। किसी से अथॉरिटी, दूसरे अथॉरिटी से या ये तो एडवाइस ले रही है या तो उसको वेरीफाई कर रही है, तीस दिन। फिर आ जाते हैं major penalty proceeding to complete. अब किसी के ऊपर मेजर पेनल्टी लगी है, ठीक है, तो थोड़ा टाइम तो लगेगा ही, ऐसा तो है नहीं कि दस दिन में सारा कुछ केस रफा दफा जाए। आपको ही पता है कि हमारा इंडियन गवर्नमेंट का जो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से जो कोर्ट में केस कितने कितने साल चलते हैं, तो मेजर पेनल्टी में अठारह मंथ, इतना इतना टाइम तो लगेगा ही मेजर पेनल्टी में, ठीक है, इसमें अठारह महीने। सस्पेंशन एक्सटेंशन, अगर किसी को सस्पेंड हो चुका है उसको एक्सटेंशन चाहिए तो एट ए टाइम, एक टाइम पे 180 दिन का ही सस्पेंशन एक्सटेंशन एक्सटेंशन मिल सकता है, ठीक है, एक टाइम पे 180 दिन का ही सस्पेंशन एक्सटेंड में हो सकता है, ठीक, याद हो जाएगा। Government servant as defence assistant, अगर किसी की गवर्नमेंट सर्वेंट किसी की असिस्टेंसी लेना चाहता है तो उसके ऊपर कितने केस मिनिमम चल मतलब चल सकते हैं ताकि वो उसकी हेल्प ले सके, तो minimum three case at a time, तीन केस पेंडिंग होंगे तो भी चल जाएगा, वो उसकी असिस्टेंट ले सकता है, ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए। और अब मैं ये सारी चीज़ रूल आपको पढ़ के क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि जो मैं आपको बता रहा हूँ तो आपके अच्छे से तैयार भी हो जाएंगे, ठीक। और मैं यहाँ से एक आइडिया भी देते जा रहा हूँ, ये ये उसके बाद मैं ये इमेज है वो आपको शेयर कर दूँगा टेलीग्राम में, जैसे कि आप या फिर यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लो, मैं यहाँ पर जब ओपन किया हूँ तो स्क्रीनशॉट ले लो तो भी काम हो जाएगा आपका, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बार आया है, गवर्नमेंट सर्वेंट डिफेंस असिस्टेंट ये तो पता ही है। When PO produ post PO produces new evidence inquiry to adjourn before production for three clear days, three clear days चाहिए होते हैं, ठीक है। ऐसे ये सारी चीज़ें आपको टिप पे याद होनी चाहिए, तभी आप आगे बात बनेगी, ठीक है। तो ऐसे ये है।
और एक और है ऐसे ही, ये देखिए वहाँ तेईस तक, तेईस के बाद ये चौबीस। रूल सारे याद हो जाएंगे आपको, ठीक है। और उसके अंदर क्वेश्चन कैसे आते हैं वो भी याद हो जाएंगे। अगर आपने दस पंद्रह क्वेश्चन तो भिड़ ही जाएंगे यार, कहीं ना कहीं से भिड़ जाएंगे अगर आपने ऐसे याद कर लिया हो, ठीक है। अब वीडियो हो गई काफ़ी लंबी और हमारे बोनस पॉइंट भी हो गए ख़त्म, ठीक। फिर काम की बात कर लेते हैं। कल आपने अगर अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, ताकि कल जो मैं लाइव मॉक टेस्ट प्रैक्टिस कराऊंगा अगर आपको करना है तो कल ज़रूर लाइव आ जाएं शाम को सात बजे, ठीक है, लाइव रहें। या जो मैं ऑनलाइन नोटिफिकेशन डालूंगा वीडियो के लिए, प्रीमियर वीडियो, उसमें नोटिफिकेशन के लिए ऑन कर दें तो आपको वीडियो जैसे मैं स्टार्ट करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन चले जाए। और साथ में तैयारी करें, प्रैक्टिस करें, लाइव रहें, अटेंटिव रहें, ताकि आपकी भी तैयारी अच्छी रहे। ज़्यादा दिन बचे नहीं एग्जाम के लिए। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देखने के लिए। जय हिंद।